हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं सुबह का हल्का फुल्का और बेहद टेस्टी नाश्ता जो झटपट बन के तैयार हो जाता है। तो ये हम एक बाउल ले लेंगे और आधा कप हम इसमें सूजी ले रहे हैं, सूजी बारीक वाली है। और उसके बाद हम ये आधे कप से थोड़ी कम ही है, मतलब जितनी हमने सूजी डाली है उससे भी आधी ही है हमारी ये दही है। तो दही को भी इसमें डाल देंगे और उसके बाद हम उसी कटोरी में एक कटोरी इसमें पानी डाल रहे हैं। तो आप चाहें अगर दही ना खाते हो तो आप पानी से भी इसे सूजी को घोल सकते हैं। तो ये ऐसे करके और अच्छी तरह से मिक्स करके इसे रख देते हैं। ऐसे ही मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से ताकि सूजी अच्छी तरह से भीग जाए। तो इसे चम्मच से ही मिक्स करके अभी हम ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालेंगे। तो ऐसे फेंट के और थोड़ा अच्छी तरह से ऐसे करके सूजी अच्छी तरह भीग जाएगी और बहुत ही झटपट बन के ये नाश्ता तैयार हो जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसको हम क्या करेंगे, साइड में रख देते हैं। और उसके बाद ये हमने आधी कप पोहा लिया है। तो पोहे को हमने धो के और पाँच दस मिनट तक ऐसे ही छोड़ रखा था, पानी हमने हटा दिया था इसका पहले ही। तो उसके बाद मिक्सी का छोटा वाला जार ले लेंगे और इसको पोहे को हम इसमें डाल देते हैं। तो ये सारे ही पोहे पोहे को इसमें डाल के और उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी हम डाल लेंगे। तो ये थोड़ा पानी डाल के और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो बिल्कुल बारीक कर लेंगे ग्राइंड करके। तो ये आप देखिए हमने इसे बिल्कुल बारीक पेस्ट बना दिया है। तो उसके बाद क्या करेंगे, जो हमने सूजी भिगोई थी तो उसे भी दस मिनट हो गए हैं। तो सूजी भी अच्छी तरह से भीग गई है, फूल गई है। तो अब क्या करेंगे, जो हमने पोहे को पीसा है वो पोहा हम इसमें डाल देंगे। तो ऐसे करके और पूरे ही पोहे को इसमें डाल देते हैं। और ये अभी काफ़ी गाढ़ा है, दोनों को मिक्स करके पहले चेक कर लेते हैं। तो फिर ही हम इसमें जितना भी अगर ज़्यादा पतला हो तो आप इसमें सूजी मिला सकते हैं थोड़ी और, और अगर गाढ़ा हो तो थोड़ा पानी मिला के और इसको थोड़ा पतला कर लेंगे। तो ये काफ़ी गाढ़ा लग रहा है हमें, तो थोड़ा सा पानी डाल के और इसे थोड़ा पतला कर लेंगे। तो ये आप देखिए बिल्कुल ऐसे ही बैटर हमें चाहिए। हमने अच्छी तरह से फेंट के इसे तैयार कर दिया है। तो उसके बाद इसमें नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल लेंगे। आप चाहे तो चिली फ्लेक्स ना खाते हो तो लाल मिर्ची पाउडर आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा हम जीरा डाल रहे हैं और थोड़ा सा अदरक और लहसुन को हमने ग्रेट कर लिया था वो भी डाल देंगे और दो हरी मिर्ची डाल देंगे।
तो बहुत ही चटपटा नाश्ता बनने वाला है। तो आप अब मसाले अपने हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं, कोई से भी। और उसके बाद आधे प्याज को हमने बिल्कुल बारीक काट लिया था, उसे भी डाल देंगे। और थोड़ा सा ज़्यादा सा धनिया की पत्तियाँ इसमें डाल देंगे। तो धनिया का बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें, इसलिए हम थोड़ा ज़्यादा ही डाल रहे हैं धनिया को। और उसके बाद क्या करेंगे, अच्छी तरह से इसे ऐसे करके और मिक्स कर लेंगे। तो ये आप देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो इधर हमने पैन रख दिया है। तो दो चम्मच हम इसमें रिफाइंड डाल रहे हैं। तो आप चाहे तो इसे इससे भी कम तेल में ये बन के तैयार हो सकता है। एक ही चम्मच तेल में भी आप बना सकते हैं इसको। तो हमने दो चम्मच तेल डाला है और इसको अच्छी तरह से पूरे पे फैला लेते हैं। उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा लेंगे एक एक चम्मच और इसे ऐसे डाल लेंगे, ऐसे फैलाते हुए। आप चाहे तो इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं और बिल्कुल कम तेल का है तो आप बच्चों को ज़रूर दीजिएगा टिफ़िन के लिए, वैसे भी खा सकते हैं। हल्की फुल्की भूख हो तो तब भी आप इसे बना के पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाता है। तो ये थोड़ी देर हम छेड़ेंगे नहीं इसको। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा अब पलट लेंगे। तो ये आप देखिए कितना अच्छा कलर इसमें आने लग गया है। तो ऐसे करके सबको पलट लेते हैं। तो हल्का सा ये जुड़ गया था यहाँ पे। तो उसके बाद ये आप देखिए कितना टेस्टी लग रहा है देखने में ही, खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है। तो ऐसे ही हम दूसरी साइड से भी सेक लेंगे इसको। ये आप देखिए क्या करारे से लग रहे हैं और कितना अच्छा कलर भी आ गया है इसमें। तो ऐसे ही दो चार बार उलट पलट करके और इसे अच्छी तरह से सेक लेंगे। तो ये अच्छी तरह से सिक के तैयार हो गए हैं। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। और आप चाहें तो इसे दूसरे तरीके से भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो ये आप देखिए ये वाला तैयार हो गया है। तो हम एक बार दिखा देते हैं। इसमें देखिए आप जो भी तेल बचा हुआ है उसी को थोड़ा फैला लेंगे और उसी में हम बैटर डाल रहे हैं। तो आप चाहे तो दोनों में से जो भी आपको सही लगे वैसे ही आप बना सकते हैं। तो तीन चार चम्मच हम बैटर डाल लेंगे और उसको ऐसे फैला लेंगे। बिल्कुल एकदम पराठे की तरह लगता है ये खाने में। और थोड़ी देर के लिए हम ढक लेंगे एक डेढ़ मिनट के लिए। तो ये आप देखिए एक डेढ़ मिनट हो गए हैं। उसके बाद हम इसे पलट लेंगे। तो ये आप देखिए कितना टेस्टी लग रहा है देखने में और एकदम आसानी से पलट गया है, कोई भी झंझट नहीं है। हल्का सा हम तेल इसके साइड साइड में थोड़ा सा ब्रश से ही डाल देते हैं ऐसे करके, ताकि दूसरी साइड से भी जले ना, हल्का सा बन जाए तेल हल्का सा डाल के। और ऐसे हिला लेंगे इसको।
तो ये दूसरी साइड से भी बन गया है। तो दो तीन बार इसे पलटा लेंगे, फिर अच्छी तरह से ये सिक जाएगा। तो ये सिक के तैयार हो गया। आप देख सकते हैं कितना टेस्टी लग रहा है देखने में। तो दोनों ही बना के हमने तैयार कर दिए हैं। तो अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लग रहा हो, पसंद आया हो, तो आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा और आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं वो भी आप ज़रूर बताइएगा। Thank you.